हेलो दोस्तों आग जो मैं आपको कहानी सुनाने जा रही हो ये कहानी है जलपरियां खाने वाली चुड़ैल की तो चलिए दोस्तों देखते हैं जलपरियां खाने वाली चुड़ैल की कहानी बहुत समय पहले किसी समंदर में जलपरियों की एक खुबसूरत नगरी हुआ करती थी वहां रहने वाली जलपरियां एक खुशाल जीवन जी रही थी शाम होते ही सबी जलपरियां समंदर के किनारे जाकर डांस किया करती थी और साथी वहां मौझूद पंचियों के साथ खेला करती थी इस तरह सभी जलपरियों की जिंदगी बहुत अच्छी कट रही थी फिर एक दिन सुनो मेरी प्यारी बेटियों मुझे अभी अभी पता चला है के हमारे समंदर के पास वाले जंगल में कही से खतनाक चुड़ैलाई है इसलिए तुम दोनों अपना खयाल रखना और रोज हंदेरा होने से पहले घर आ जाना मा तुम चिंता मत करो हम दोनों बड़ी हो गई हैं और अपना खयाल रख सकती हैं अच्छा अब हम दोनों समंदर के किनारे खेलने जा रही हैं फिर दोनों जलपरी बेहने समंदर के किनारे खेलने चली जाती हैं दूसरी तरफ पेड के पीछे छुपी चुड़ैल उन दोनों बेहनों को दीख रही थी ये जल परियान तो बहुत ही खुबसूरत है इनका मलायम मलायम मास और भी ज्यादा स्वातिष्ट होगा मैं अभी इन दोनों को अपने जाल में फसाती हूँ उसके बाद चुडएल एक संदर सी राचकुमारी का रूप धारन कर लेती है और अपनी शक्ते से वहाँ एक घोड़ा गाड़ी प्रकट कर देती है फिर चुडएल घोड़ा गाड़ी में बैटकर समुंदर के किनारे पहुन जाती है अच्छानक अपने सामने इतनी संदर घोड़ा गाड़ी और राचकुमारी को देख दोनों जलपरी बेहनों को बड़ा तज़्यूब होता है तबी राचकुमारी बनी चुडएल उन दोनों जलपरी बेहनों से कहती है सुनो मैं पास के राच्जा की राचकुमारी हूँ मेरी कोई सहेली नहीं है इसलिए मैं अकेली यहां सेर करने आई हूँ क्या तुम दोनों मेरी सहेली बनोगी मैं तुम्हें अपनी महल ले जाकर धेश सारा स्वाधिश खाना खिलाओंगी और तरह तरह के सुन्दर कपड़े भी दूँगी ये सुनकर दोनों जलपरी बेहने खुश हो जाती है और फॉरन चुड़ेल से दोस्ती करने के लिए तयार हो जाती है उसकी बाद चुड़ेल उन दोनों बेहनों को अपनी घोड़ा गाड़ी में बटा कर जंगल की और निकल जाती है थोड़ी देर के बाद चुड़ेल एक बड़ी सी गुफा के सामने घोड़ा गाड़ी रोग देती है फिर अगले हीपल चुड़ेल अपने असली रूप में आ जाती है चुड़ेल को देख दोनों बेहनों के हाथ पर कांपने लगते हैं और वो समझ जाते हैं के उनके साथ धोका हुआ है दोनों अपनी जान बचा कर महां से भागने की कोशिश करते हैं लेकिन चुड़ेल लपक कर उन्हें पकड़ लेती है और अपनी गुफा में ले जाकर दोनों को मार कर खा जाती है फिर अगले दिन से चुड़ेल इसी तरह राचकुमारी का रूप धारन करके समंदर के किनारे आने वाली जलपरियों को अपने मीठे मीठे बातों में फसा कर उनसे दोस्ती कर लेती है उसके बाद चुड़ेल उन्हें अपनी गुफा में ले जाकर मार कर खा जाती है देखते ही देखते चुड़ेल बहुत सारी जलपरियों को मार कर खा जाती है दूसरी तरफ अचानक समंदर से जलपरियों की संख्या कम होते देख रानी जलपरी को बहुत चिंता होती है आखिर ये सब क्या हो रहा है अच्छानक मेरे समंदर की जलपरियां कहां गाइब हो रही है रानी जी मुझे लगता है ये उसी चुड़ैल का काम है जिसके बारे में कुछ तिनों पहले हमने सिना था अगर ऐसी बात है तो हमें किसी भी तरह उस चुड़ैल को पकड़ना होगा उसके बाद रानी जलपरी अपनी जादुई मचली को समंदर के किनारे जासूसी करने के लिए भेज देती है शाम को चुड़ैल राचगुमारी का रूप धारन करके जब एक जलपरी को पकड़कर ले जा रही थी तब ये सब जादी मचली देख लेती है और फौरण रानी जलपरी को जाकर बता देती है रानी जलपरी बड़ी सी मगरमच के ऊपर सवार होकर चुड़ेल का पीछा करते हुए उसकी गुफा में पोहंग जाती है गुफा में चार उन तरफ जरपरियों के कंगाल पड़े हुए थे ये देख रानी परी को बहुत गुसा आता है तब ही चुड़ेल रानी जलपरी को देख लेती है अरे वाज तो रानी जलपरी खुद मेरा शिकार बन कर आई है अब इस जलपरी के साथ साथ मैं तुझे भी मार कर खा जाऊंगी लेकिन रानी जलपरी उसी वक्त अपनी जादूई शक्ती से चुड़ेल के गले में एक मोटी रसी बांद देती है और उसे घसीटे हुए बाहर एक पेड़ के पास ले जाती है नहीं नहीं रानी जी मुझे छोड़ दीजिये मैं दुबारा किसी जलपरी का शिकार नहीं करूँगी और हमेशा के लिए यहां से भाग जाऊंगी खामोश हो जाद उस चुड़ेल तुने बड़ी बेरहमी से मेरी जलपरियों का शिकार किया है अब मैं तुझे बचने का कोई मौका नहीं दे सकती इतना कहे कर रानी जलपरी चुड़ेल को पेड़ पर लड़का कर उसे फासी देती है देखते ही देखते चुड़ेल तड़ब तड़ब कर मर जाती है उसके बाद रानी जलपरी उसकी लाश चील कवों के सामने फैंक देती है इस तरहां उस दूस चुड़ल का अंतो जाता है उसकी बात सबी जलपरियां फिर से सुकून से अपनी सिंदगी जीने लगती है तो आपने देखा दोस्तों जलपरियां खानी वाली चुड़ल की कहानी इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है के हमें कभी भी किसी अजनवी से दोस्ती करने से पहले उसके बारे में सब कुछ जान लेना चाहिए वरना कोई भी हमें आसानी से बेव को बना कर हमारा फाइदा उठा कर हमें धोका दे सकता है अगर ये कहानी अपको अच्छी लगी हो तो जरूर लाइक करें और हमारे चानल को सबस्क्राइब भी कर लें और हाँ दोस्तों हमें कमेंट करके जरूर बताना क्या आपको कहानी कैसी लगी